नमस्कार दोस्तों, भगवान आप सभी का भला करे और आपकी सारी इच्छाएं मनोकामनाएं पूरी हो। दोस्तों आज मैं आप सभी को इस हाथ से रिलेटेड महत्वपूर्ण जानकारी व्यक्त करूंगा, जिसमें सर्वप्रथम यहाँ पर आपके फिंगर के एनालिसिस के बाद इस पूरे पाम का एनालाइज कर आप सभी के सामने व्यक्त करूंगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि फिंगर की लेंथ पाम के कंपेरिजन में शॉर्ट है, जो एक फास्ट डिसीजन मेकिंग हैबिट को थोड़े जल्दबाजी और हड़बड़ी किस्म के नेचर को दर्शाता है, जिसके तहत इंस्टेंट डिसीजन लेना, अपने थॉट्स के ऊपर बहुत जल्दी काम करने लगना, जिस बात से इंस्पायर्ड, मोटिवेटेड या इन्फ्लुएंस हुए हैं कुछ समय के अंतराल में वो काम करके दिखाना सब आपके बेसिक नेचर में रहेगा। पेशेंस थोड़ा सा कम देखने को मिलता है क्योंकि किसी भी चीज़ को पाने की चाहत ज़्यादा होती है, इसलिए अपने थॉट्स के ऊपर बहुत जल्दी एक्शन लेते हुए देखने को मिलते हैं। इमीडिएट डिसीजन लेना आपके नेचर में है क्योंकि शॉर्ट फिंगर थोड़ा जल्दी एनर्जी एक्सप्लोर करता है, तो इस कंडीशन में रिजल्ट देखने की चाहत ज़्यादा होती है। आप जैसे ज़्यादा तक किसी के अंडर में कंफर्टेबली वर्क नहीं कर पाते क्योंकि ज़्यादा इंडिपेंडेंसी नहीं मिल पाती, अथवा खुद के रूल्स रेगुलेशन एथिक्स मन मुताबिक काम करना ज़्यादा पसंद करते जिसमें इंडिपेंडेंसी अच्छी हो। इसलिए हाथ के नीचे काम करने वाले लोगों की संख्या जीवन में ज़्यादा देखने को आपको मिलेगी। यहाँ लिटिल फिंगर के जो लेंथ है वो शॉर्ट है, थर्ड फिंगर के फर्स्ट फोर्थ तक नहीं पहुँच पा रहा, तो हल्का सा कम्युनिकेशन एरर आता है, जैसे स्ट्रेंजर या अपोजिट जेंडर से बातचीत करते समय हिचकिचाहट, घबराहट महसूस होने, मन के अंदर बात को दबाने की प्रवृत्ति देखने को मिलना। मैनेजमेंट हल्का वीक होता है, जैसे चीज़ों को रख करके भूल जाना, डॉक्यूमेंटेशन फाइलिंग जैसी चीज़ों को कंप्लीट करने में टाइम ज़्यादा लगना। तो अगर एक समय पर एक से ज़्यादा काम अपने हाथ में लेते हैं तो उन सभी कार्यों में देरी, अड़चन, बाधा, रुकावट जैसी चीज़ें उत्पन्न होती है। तो कोशिश यही करना चाहिए कि एक समय पर एक ही काम करें ताकि हर काम में परफेक्शन, स्टेबिलिटी देखने को मिले। हल्का सा स्टेज फियर टीन एज में ये देता है। थर्ड फिंगर के लिए ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है तो ये रिस्क टेकिंग नेचर देता है। क्रिएटिव माइंडसेट होती है, इसलिए हमेशा अपने काम में अपग्रेडेशन करने की आदत होती है। अगर कोई काम लंबे समय तक करते आ रहे हैं एक ही काम तो जल्दी बोर हो जाते हैं। किसी प्रकार का रिस्क लेने से पीछे नहीं हटते हैं। सेल्फ मेड पर्सनैलिटी ये बिल्ड कर यहाँ करता है, तो खुद के मेहनत कोशिशों से बहुत ज़्यादा ग्रोथ मिलने की योग निर्मित होते हैं। फर्स्ट फिंगर का झुकाव सैटर्न की तरफ है तो अध्यात्म रुचि तो ये बहुत अच्छा देता है। धार्मिक किस्म की प्रवृत्ति होने के साथ साथ तमाम तरह के धार्मिक ग्रंथ, रहस्यमय विद्याओं के प्रति रुचि को यहाँ पर यह बढ़ा देने वाला रहता है। फिंगर के बीच में जब भी गैप ऐसे मेंटेन होते हैं तो ये अधिक खर्चीलेपन की निशानी होता है। बिल्कुल नियंत्रण खर्चों पे नहीं होता, पैसा बड़ी सरलता से हाथ से फिसलते हुए देखने को मिलता है। फिंगर के ऊपर सीधी खड़ी रेखाओं की श्रृंखला मित्रता पूर्वक स्वभाव को दर्शाती है, जिसके कारण हर परिस्थिति माहौल में अपने आप को ढालना, हर प्रकार के लोगों के साथ संबंध अच्छे रखना, ये भी आपके बेसिक नेचर में देखने को मिलेगा। और फिंगर के जो यहाँ पर आपके नोट्स हैं ये डेवलप क्लियर कट नहीं है तो कंफ्यूजिंग माइंडसेट की निशानी भी होता है। डिसीजंस प्रॉपरली ले नहीं पाते हैं, किसी न किसी व्यक्ति विशेष की गाइडेंस या सपोर्ट की आवश्यकता पड़ती है डिसीजन लेने में। यहाँ देखेंगे तो जो फेलेंजर्स है वो डेवलप ठीक है, इंटरनल मार्क्स की स्थिति ठीक जा रही है, तो स्टेमिना, एनर्जी, रोग प्रतिरोधक क्षमता ठीक रहने वाला है। और जो थंब का साइज़ है वो बहुत सशक्त और मजबूत है। सच सुनना, सच का साथ देना, झूठ, फरेब, दिखावटीपन जैसी चीज़ों से दूर देखने को मिलना, बहुत ज़िद्दी किस्म का व्यक्तित्व होना, ये सब आपके नेचर में रहेगा। आप उन लोगों को बहुत अप्रिशिएट करेंगे जो आपके मुंह पर आकर डायरेक्ट टू द पॉइंट बात करके जाएं।
आपकी गलत भी कोई बात है तो सीधे मुंह पर करके जाए, लेकिन घुमा फिरा करके मीठी बोली ये सब चीज़ें ज़्यादा पसंद नहीं आता है। यहाँ पर बहुत ज़्यादा तथ्यों के साथ अपनी बात को कहना सुनना ज़्यादा पसंद करने वाले होते हैं। और यव का चिन्ह डेवलप्ड है तो इंट्यूशन सिक्स्थ सेंस तो अच्छा आता है और धार्मिक किस्म की प्रवृत्ति उत्पन्न होती है, सीखने समझने की सक्षमता यानी ग्रेस्पिंग स्किल अच्छा होता है। लेकिन यहाँ ये ओपन है, कुछ भी कर लीजिए, पैसा कैसे जाएगा आपको समझ में ही नहीं आएगा। इसलिए हमेशा इन्वेस्टमेंट करते रहना, कहीं ना कहीं अपना पैसा फंसाए रखना बहुत ज़्यादा अच्छा आपके लिए रहेगा। पाम का जो साइज़ है वो आपके स्क्वेरिशन में कन्वर्ट हो रहा है, जो बहुत हार्ड वर्किंग नेचर देता है। शारीरिक मेहनत हो या मानसिक, कभी किसी प्रकार की मेहनत से पीछे नहीं हटते हैं। और अब बात करें गुरु से, तो गुरु का क्षेत्र थोड़ा दब रहा है तो फैमिली से जितना एक्सपेक्ट करते उतना फ्रूटफुल रिजल्ट आपको मिल नहीं पाता है, उतनी ज़्यादा सुख नहीं मिल पाती है। तो फैमिली से थोड़ा अनसेटिस्फेक्शन मिलने की योग निर्मित करता है। अगर ये तिल है तो प्रॉपर रिकॉग्नाइज आप जो है नहीं हो पाते हैं। अगर ये तिल रहे तो फैमिली से भी अनसेटिस्फेक्शन और करियर में भी अनसेटिस्फेक्शन दबाया जाता है करियर में। ऐसा इशू देखने को मिलता है जिसमें ज्ञान तो बहुत अच्छा होता है, रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ भी अच्छे से मेंटेन करते, लेकिन वो पोजीशन पावर नहीं मिल पाती जो आपको मिलनी चाहिए, जो आपके हक में है। तो यहाँ पर अगर ये तिल है, ऐसा कुछ भी है, तो इसका रेमेडी करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। इसके अलावा यहाँ पर जो प्रोग्रेस लाइन की अवेलेबिलिटी है, ये तो बहुत एम्बिशियस नेचर हालांकि देता है। हाई थिंकिंग अप्रोच लाइफ के प्रति देखने को मिलता है। राहु से भी रेखा इंडिपेंडेंटली चल रही है तो सडन गेन और प्रोग्रेस ये सारी रेखाएं कराती है, हिम्मत हारने नहीं देती, जुनूनियत किस्म का व्यक्तित्व देखने को मिलता है। और ओवरऑल देखा जाए तो जुपिटर एरिया तो ठीक ले रहा है, तो ये अच्छे नॉलेजेबल पर्सनैलिटी को यहाँ बिल्ड करता दिखा रहा है। लेकिन फैमिली लाइफ के सुख में बढ़ोतरी के लिए जुपिटर का स्ट्रांग होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। दू-, दूसरी बात यहाँ करें तो शनि के क्षेत्र पर आपको फिश सिंबल का साइन दिखेगा। ये साइन बहुत रेयर होता है, लेकिन ये जब भी होता है तो आकस्मिक घटना, दुर्घटना, तकलीफ, परेशानी, इन सारी चीज़ों से बचते हुए देखने को मिलते हैं। धन की किल्लत या कमी कभी नहीं होती है। और इस कंडीशन में अध्यात्म के माध्यम से, धर्म के माध्यम से बहुत ज़्यादा पीसफुलनेस एंड हैप्पीनेस लाइफ में मेंटेन रहता है। जितना ज़्यादा धार्मिक किस्म की गतिविधियों में इन्वॉल्व रहेंगे, पूजा पाठ, सत्संग, भजन या सामाजिक कार्य, उन सभी से आपको लाभ मिलेगा। यहाँ पर जो है इंजीनियरिंग फील्ड में भी ग्रोथ मिलने के चांसेस बहुत अच्छा इंडिकेट करता है। यहाँ पर देखेंगे तो आपके शनि पर जो सेपरेट कुछ लाइंस अवेलेबल है, तो इस कंडीशन में यह मल्टीपल अपॉर्चुनिटी देती है अर्निंग कैपेबिलिटी को स्ट्रॉन्ग करने के लिए। लेकिन दिक्कत यह है कि कोई भी रेखा डायरेक्टली सैटर्न तक पहुंच नहीं पा रहा है। माइंड लाइन से निकली रेखा हार्ट लाइन पर रुक गई, इंडिपेंडेंटली निकली हुई लक लाइन माइंड लाइन पर रुक गई। इन सब का सीधा मतलब ये होता है कि आपको अपने काम से सेटिस्फेक्शन नहीं मिलता, आप हमेशा अपने काम में परिवर्तन करने वाले देखने को मिलते हैं और बार-बार आपका ध्यान भी भटकता है। मून की लक लाइन वैसे ही बहुत अच्छी लाइफ स्टाइल देती है, कंफर्टेबल होती है, क्योंकि इस कंडीशन में अपनों से ज़्यादा तो दूसरों का सहयोग मिलता है, तो दूसरों के प्रोत्साहन, साथ, सहयोग के कारण जीवन में बहुत अच्छी ग्रोथ अचीव कर पाने में सक्षम होते हैं।
दूसरा, ये मन का भी कारक हो गया, तो मन का हर काम कर पाते हैं। बर्थ प्लेस से दूर ग्रोथ व सेटल्ड हो जा, जाने के संपूर्ण योगों को यह निर्मित करता है। लेकिन जब ऐसी रेखा भी मस्तिष्क पर आकर के रुके, इट मीन्स कि आप डिसीजन में बहुत ज़्यादा चेंजेस करते हैं, और फिर यहाँ से निकल के हार्ट लाइन पर रुक रही है, इट मीन्स आप इमोशनली डिसीजन ज़्यादा लेते हैं। अब इमोशनल डिसीजन लेना इसका सीधा मतलब ये हो गया क्योंकि इमोशन बहुत ज़्यादा फ्लक्चुएट करता है, इसीलिए ये मूडी नेचर देता है, और मूडी नेचर होने के कारण करियर में स्टेबिलिटी हो पाना थोड़ा मुश्किल होता है। इसका डायरेक्ट असर सैटर्न के अलावा सूर्य पर भी दिख रहा है कि सूर्य पर क्लियर कट क्रॉस का साइन है, तो आप अपने करियर से ज़्यादा सेटिस्फाइड नहीं है। इनसिक्योरिटी की भावना देता है, अनसेटिस्फेक्शन, अनस्टेबिलिटी देखने को मिलती है। Expected gains, value, credibility, success नहीं मिल पाती जब क्रॉस का साइन यहाँ पर होता है। और ये करियर के रिगार्डिंग हमेशा व्यक्ति को अनसर्टेनिटीज़ में लेकर के जाता है। हालांकि इन सब का रेमेडी है, रेमेडीज़ के द्वारा ये सारी चीज़ें ठीक होती है, लेकिन आपको पर्सनली अपने ऊपर भी ध्यान देना ज़रूरी है कि आप अपने लाइफ से क्या चाह रहे हैं। अगर यहाँ क्रॉस आ रहा है तो उसमें सिर्फ सूर्य की गलती या फिर ग्रहों की जो है एक प्रकार से प्रभाव को ही नहीं देखा जाता, इसमें खुद का भी सेल्फ इंटरेस्ट देखा जाता है कि आपका क्या मत है, आप अपने जीवन से क्या देखना चाह रहे हैं, क्या पाना चाह रहे हैं। तो अगर आपको कोई पैशन हॉबी को फॉलो करना है तो वो आप कर सकते हैं रेमेडीज़ के साथ में, या करियर के रिगार्डिंग क्या इश्यूज फेस कर रहे हैं। अगर आप ये सब इशू फेस कर रहे हैं कि मेहनत आपकी क्रेडिट किसी और का, वैल्यू आपकी मेहनत के अकॉर्डिंगली नहीं मिल पा रहा है, पद प्रतिष्ठा मान सम्मान जो मिलना चाहिए वो नहीं मिल रहा है, अपन उससे धोखा, मिसगाइड, मिसयूज़ हो रहा है, आपकी तरफ से कोई गलती नहीं है, इट मीन्स कि ये ग्रह की ही गलती है, इसमें इनको जो है रेमेडीज़ के द्वारा ठीक किया जा सकता है बड़ी सरलता से, इसमें कोई बहुत तकलीफ नहीं आती। दूसरी बात, ये पिता का भी कारक हो गया, तो इस कंडीशन पिता से वैचारिक अनबन मतभेद की स्थिति होती है। पिता से बना के रखना ज़रूरी होता है। एक triangle का साइन बिल्ड होता दिख रहा है, ये बना नहीं है। इन फ्यूचर अगर ये बनता है तो प्रॉपर्टी में इन्वेस्टमेंट एक से ज़्यादा जगहों पे आपका होगा। और यहाँ पर क्या है कि आपके लूप ऑफ सीरियसनेस की आकृति है। इस प्रकार की आकृति को लूप सीरियसनेस इसलिए कहा जाता है क्योंकि इस कंडीशन में रहते रहते भीड़ से अलग रहना, एकांत प्रिय किस्म का नेचर हो जाना, मूडी नेचर हो जाना, सीरियस हो जाना और खुद की कंपनी को एंजॉय करना। तो सूर्य यहाँ पर तेज देते हैं, सक्सेस देते हैं, सैटर्न यहाँ पर अपॉर्चुनिटी देते हैं। कई मरतबा अपॉर्चुनिटी अच्छी आती है लेकिन उसको ग्रैब नहीं कर पाते मूडी नेचर के कारण। तो कहने का तात्पर्य यह है कि आपके हथेली में रेखाओं की अवेलेबिलिटी बहुत अच्छी है, लेकिन जो रिजल्ट्स आ रहे हैं वो इतने अच्छे ठीक नहीं आ रहे हैं। तो इसके लिए आप इसके ऊपर काम करें, मेहनत करें, तो आपको आपके लाइफ में पूर्णतः स्टेबिलिटी ग्रोथ मिलेगा। अब जैसे यहाँ देखिए, इधर भी स्क्वायर का साइन बिल्ड हो जाना चाहिए था, लेकिन ये अभी तक बिल्ड नहीं हो पाया। रीज़न बीइंग इज क्योंकि सारी रेखा अनकंडीशनली रन कर रही है, प्रोमिनेंट नहीं है, तो कोई भी अनदर फॉर्मेशन क्रिएट ही नहीं हो पा रहा अच्छे से। जैसे यहाँ पर एक फ़िश दिखा हमको, ये अच्छा साइन है। यहाँ पर भी एक हल्का सा फिश सिंबल का साइन आ रहा है, ये भी प्रोस्पेरिटी, प्रॉपर्टी, वेल्थ या वेल्दी किस्म का जो है पर्सनैलिटी बिल्ड करता है। ये कॉम्बिनेशन अच्छे हैं, लेकिन यहाँ पर जो साइन हुआ, फिर इधर पे मनी triangle हुआ, ये सब थोड़े थोड़े आधे अधूरे से दिख रहे हैं।
तो ये सब प्रोमिनेंट कब होंगे? जब यहाँ पर ऊपर के दो माउंट प्रोमिनेंट होंगे। सैटर्न सेटिस्फेक्शन देता है, सूर्य सक्सेस देता है। ये दोनों चीज़ें कहीं ना कहीं थोड़ी कमी इन दोनों में देखने को मिल रहा है। मरकरी माउंट के ऊपर जब एक से अत्यधिक रेखा हो तो ये मीठी बोली आकर्षित व्यक्तित्व की निशानी होती है। किस व्यक्ति से कैसे बात करना है, कैसे कैसे काम निकलवाना है, किस सिचुएशन को कैसे हैंडल टेकल करना है। और good understanding capacity, good healer, यानी अपने बात से किसी को डीमोटिवेटेड पर्सन को मोटिवेट कर देना, प्रेरित कर देना, और गुड इंटेलिजेंसी को यहाँ पर ये क्रिएट करता है। यहाँ पर भी देखेंगे तो लूप ऑफ ह्यूमर की आकृति बन रही है और इस कंडीशन में जस्ट अपोजिट होता है सीरियसनेस के। रहते रहते बहुत हंसमुख मजाकिया किस्म का व्यक्तित्व उत्पन्न करता है, सेंस ऑफ ह्यूमर अच्छा क्रिएट करके देता है। उसका एक और प्रमाण है हृदय रेखा के अंत में गोपुच्छ आकृति। इस कंडीशन में भी कहीं ना कहीं अपनी खुशी ढूंढना, दूसरों की खुशी में शामिल होने जैसे योगों को निर्मित करता है। यहाँ जो आपकी हृदय रेखा है, बहुत सारी रेखाएं नीचे की तरफ आ रही हैं, तो इस कंडीशन में सेवा भाव किस्म का नेचर होता है। आगे से लेकर के दूसरों की मदद करना, करुणा दया अपने अंदर रखना, माता पिता के अच्छे सेवक होना, ये सभी योगों को निर्मित कर रहा है। और वहीं जो रेखा हल्की हल्की नीचे जा रही है, ये इमोशनल सेटबैक की निशानी है। इस कंडीशन में जब अपनों से धोखा मिलता है, एक्सपेक्टेशन लूज होता है, ट्रस्ट लूज होता है, तब ऐसी रेखा उत्पन्न होती है। और ये कब से हो रही है? थर्टी सेवन से। एक आइलैंड का फॉर्मेशन है आपको फोर्टी टू से लेकर के फोर्टी फाइव के मिड में। तो इस पीरियड में स्वास्थ्य के ऊपर ध्यान देने की सख्त आपको आवश्यकता रहेगी। और आपकी जो हार्ट लाइन है वो यहाँ से सीधे निकल के जुपिटर से कंजंक्ट है, जो एकदम इमोशनल और बहुत ज़्यादा सेंटिमेंटल, ऑनेस्ट, लॉयल टाइप की पर्सनैलिटी के साथ साथ pure hearted, soft hearted personality को क्रिएट करता है। इसके और भी बेनिफिट्स होते हैं, जैसे कि ये यहाँ पर आपको जो समाज में बड़े लोग हैं, जो लोग पावर पोजीशन में हैं, उन सभी से अच्छे कनेक्शन देगा, तमाम तरह की सुख सुविधा और आम आरामदायक जीवन भी ये देता है। अब यहाँ से एक बहुत स्ट्रॉन्ग लाइन निकल के माइंड लाइन से भी कंजंक्ट है, तो ये बहुत प्रैक्टिकल, लॉजिकल और वर्कोहॉलिक नेचर देता है। तो बस दिक्कत यही आ जाएगा कि अपने काम को लेकर के चले कि अपने इमोशंस, फैमिली को लेकर के चले। इन दोनों में मैं बैलेंस करने में थोड़ी दिक्कत आती है, क्योंकि ये दोनों ही रेखा बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है, दोनों ही अपने डेस्टिनी तक डायरेक्टली पहुंचा हुआ है। अब इस कंडीशन को कहते हैं विष्णु सिंबल। इस कंडीशन में स्टार्टिंग लाइफ टफ होती है, लेकिन जैसे जैसे उम्र बीतता है या किसी काम को लेकर के टाइम ड्यूरेशन बढ़ता जाता है, वैसे वैसे ग्रोथ या सक्सेस अच्छा देखने को मिलता है। तो ये कॉम्बिनेशन बहुत अच्छे हैं। इस कंडीशन में अगर आप मेडिटेट करें और इमोशंस पे कंट्रोल रखें खासकर, तो मेजरली आपको कोई भी दिक्कत जो लक के रिगार्डिंग हमने देखा, सेटिस्फेक्शन के रिगार्डिंग देखा, वो नहीं देखने को मिलेगा और हर काम का प्रोमिनेंट रिजल्ट, सेटिस्फैक्ट्री रिजल्ट आपको देखने को फिर मिलेगा। माइंड और लाइफ लाइन में प्योर आइलैंड का फॉर्मेशन इस बात का प्रमाण है कि बचपन में किसी बड़े आप शारीरिक कष्ट से निकले हैं, घरेलू तकलीफ परेशानी को देखते हुए आपका बचपन गया है।
तो यहाँ पर अठारह के बाद में, जस्ट अठारह के बाद में ही माइंड और लाइफ लाइन में इंडिपेंडेंसी हुई, तो खुद के दम पर डिसीजन लेना या ग्रोथ करना या फिर आ, अपना लाइफ स्टाइल में चेंजेस लाने के योग निर्मित हो रहे हैं। फिर माइंड लाइन में एक चेंजेस आ रहा है और ये चेंजेस आ रहा है आपको ट्वेंटी सेवन से लेकर के ट्वेंटी नाइन के एज में। तो इस पीरियड में आप मेंटली और ज़्यादा शार्प हो गए हैं, स्ट्रांग हो गए हैं, फोकस्ड हो गए हैं और स्ट्रेट फॉरवर्ड टाइप का नेचर हो गया। उसके पहले भी था, लेकिन उस समय बैलेंसिंग माइंड लाइन थी, लेकिन ट्वेंटी सेवन एंड नाइन के बाद में इनिशिएटिव लेना आपने लाइफ में शुरू किया। जब माइंड लाइन स्ट्रेट होती है तो पहली बात ये टू द पॉइंट बात करने की योगों को निर्मित करता है, मेमोरी शार्प होता है, क्लियर कट छोटी से छोटी पुराने से पुराने बातें याद होती है। बायफोर का साइन किसी प्रकार के कॉम्पिटिटिव एग्जाम को क्रैक करवाता है, क्योंकि इस कंडीशन में नॉलेजेबल पर्सनैलिटी बिल्ड करता है, क्लेवर एटीट्यूड मेंटेलिटी बिल्ड करता है, इसीलिए तमाम तरह के प्रेशराइज सिचुएशंस को ईजिली हैंडल टेकल कर पाते हैं। इस प्रकार की माइंड लाइन व्यक्ति को कभी भी झुकने नहीं देती, गिरने नहीं देती, हार मानने नहीं देती। तो ये कहना बहुत सही रहेगा कि 29 के एज के बाद से आपने अपने करियर के ऊपर ध्यान देना, अपने लाइफ स्टाइल को बेटर करना, नॉलेज के ऊपर ध्यान देना या स्किल्स को बढ़ाने में बहुत ज़्यादा आपने काम करना शुरू किया। इसीलिए ये धीरे धीरे मेंटल पीस हैप्पीनेस को भी इंडिकेट कर रहा है और बहुत इवन मल्टीपल्स आपके प्रोग्रेस लाइन यहाँ से निकलते हुए दिख रहे हैं। तो ऐसी जब लाइन होती है तो ये स्किल्स को डेवलप करती है, मार्केट में वैल्यू बढ़ने लगता है। लेकिन कहीं ना कहीं ये अंडररेटेड वर्क आपसे करवा रहा है, क्योंकि थोड़े से नेगेटिव साइन यहाँ पर जुपिटर और सन के ऊपर आते दिख रहे हैं। इसमें एक और चीज़ ये रहता है कि जब माइंड लाइन कनेक्टेड होती है लाइफ लाइन से तो कहीं ना कहीं फैमिली के अंडर में ज़्यादा रहते हैं या दूसरों से इन्फ्लुएंस जल्दी होता है। लेकिन जब इंडिपेंडेंटली माइंड लाइन रन करे तो बहुत ज़िद्दी फिर ये बना देता है। सुन सबकी लेंगे, अंततः करेंगे मन की। तो ट्वेंटी नाइन की एज से ये चेंजेस आपके अंदर आया है। लाइफ लाइन के ऊपर देखेंगे तो लाइफ लाइन का फ्लो तो वैसे बहुत अच्छा है आपका, क्योंकि ये सीधे के सीधे शुक्र की तरफ झुक रहा है और शुक्र को क्या होता है कि बल मिल जाता है, शुक्र को बल मिलता है तो इस कंडीशन में ये रोग प्रतिरोधक क्षमता मजबूत करता है, लंबी आयु, अच्छा स्वास्थ्य देता है और तमाम तरह के luxuries, good standard of living, royalty based personality और तमाम तरह के सुख सुविधा संसाधन जैसे युक्त जीवन को ये कर देता है। तो इस कंडीशन में ओवरऑल देखा जाए तो लाइफ बहुत एकदम फ्लुएंटली और स्मूथली रन करने वाली होती है, कोई ज़्यादा ऑब्लिगेशंस ट्रबल नहीं होता है। और यहाँ पर देखेंगे तो आपको छोटी छोटी बहुत माइनर माइनर सी लाइन काट के जा रही है। जैसे यहाँ पर ये मंगल की रेखा क्या करती है, फैमिली लाइफ हल्का सा टेंशन देती है। कब दे रही है, थर्टी वन से लेकर थर्टी थ्री के मिड में। वैसे ही और भी छोटी छोटी रेखाएं हैं, जैसे यहाँ पर आप देखेंगे तो ये जो हल्की हल्की सी रेखा यहाँ पर राहु से कट करके आगे बढ़ रही है, ये भी थोड़ा सा डिज़ायर ज़्यादा देती है, लेकिन मेंटल कहीं ना कहीं थोड़ा सा स्ट्रेस में लेकर के जाती है। तो कब लेकर के जा रही है, ट्वेंटी एट से थर्टी के मिड में। लक लाइन के ऊपर देखें तो यहाँ पर भी छोटी छोटी रेखाएं आकर के काट रही हैं, जो हल्के से मनी लॉसेस को इंडिकेट कर रहा है। अराउंड ट्वेंटी एट में, फिर थर्टी टू में, और फिर उसके बाद हल्का सा और दिख रहा है यहाँ पर आपको थर्टी एट और नाइन में। बहुत माइनर से ये इश्यूज़ हैं, इसलिए इसका कोई बहुत ज़्यादा मेजर मीनिंग नहीं रहेगा। और ऊपर से सपोर्टिव लाइन की भी अवेलेबिलिटी है, तो इस कंडीशन में इसे गार्जियन एंजल लाइन क्यों कहते हैं, क्योंकि इस कंडीशन में दूसरों का सपोर्ट अच्छा मिलता है जब जब स्ट्रेस वरीज आता है, तो हमेशा तकलीफ़ों से निकल पाने में सक्षम होते हैं। और वैसे भी शनि पर बहुत पॉजिटिव साइन है, तो वो कोई मेजरली आपको इशू आने ही नहीं देगा लाइफ में, सारे मेजर इशू को ख़त्म कर देता है। अब यहाँ पर जो इशू आ सकते हैं वो फैमिली लाइफ के रिगार्डिंग या फैमिली मेम्बर में किसी के हेल्थ के रिगार्डिंग, टेंशन के रिगार्डिंग आ सकते हैं, क्योंकि इसका लाइफ लाइन से कनेक्शन हो रहा है। तो ये पीरियड कब रहेगा, फोर्टी टू के बाद का पीरियड है ये। इंटरनल मार्स की स्थिति वैसे ठीक है, तो शारीरिक गठन ठीक देता ही है, आउटर मार्स डेवलप ठीक है तो मेंटली स्ट्रांग बनाता है। और जब भी यहाँ पर कुछ रेखा के इस प्रकार से ऊपर की तरफ हल्की फुल्की भी अवेलेबिलिटी हो तो शत्रु हंता योग का भी निर्माण करता है। एनिमीज रहेंगे लाइफ में, काम बिगाड़ने वाले, टांग खींचने वाले रहेंगे, पर ज़्यादा कुछ बुरा नहीं कर पाएंगे जब, क्योंकि ये मंगल को बहुत स्ट्रॉन्ग कर देता है। तो इस कंडीशन में युद्धात्मक जो सक्षमता है वो अच्छी देखने को मिलती है। शुक्र वैसे ही बहुत अच्छे पोजीशन में आ चुका है, तो इस कंडीशन में कंटिन्यूस ग्रोथ या सक्सेस मेंटेन रहता है लाइफ में। तमाम तरह के प्लेजर फुलफिल होते हैं या ड्रीम डिज़ायर एम्बिशन सब ये कंप्लीट करता है। यहाँ की आड़ी रेखा अननेसेसरी वरीज को क्रिएट करता है, जो ओवर थिंकिंग, नेगेटिव थिंकिंग के द्वारा भी आता है। लेकिन देखा जाए तो इस कंडीशन में जितना अपने को कूल, काम अथवा पेशेंस में रखेंगे उतना शुक्र अच्छा रिस्पॉन्ड करता है, तो जॉयफुलनेस, हैप्पीनेस बढ़ती है लाइफ में। जैसे ये सीधी खड़ी रेखाओं की अवेलेबिलिटी अच्छी है, ये अपॉर्चुनिटी अच्छी देता है ताकि लाइफ स्टाइल बेटर हो सके। रिलेशन से आपको हमेशा लाभ मिलेगा, इसलिए कभी किसी प्रकार का रिलेशन से पहली बात तो बहुत ज़्यादा एक्सपेक्टेशन भी नहीं रखना है, क्योंकि अपने ही लोग भी धोखा भी देंगे, लेकिन अपने ही लोग जिनसे एक्सपेक्टेशन नहीं भी है वो लोग सपोर्ट करेंगे। ये वाइस वर्सा वाला कॉन्सेप्ट है। इसीलिए आप जो है ईश्वर पे भरोसा रखें, अपने कर्म पे भरोसा रखें, यही दो चीज़ आपको जीवन में कभी गिरने नहीं देगा। आपको सक्षम इतना बनाएगा कि आपको कभी हाथ फैलाने की कभी किसी के सामने ज़रूरत नहीं पड़ेगी। और वैसे पाम लाइन्स है भी अच्छे, इनफैक्ट जो आपके सामने हाथ फैलाएगा उसको खाली भी नहीं जाने देंगे आप, इतना कैपेबल ईश्वर आपको बनाएंगे। केतु का पोजीशन यहाँ ठीक है, वैसे ट्रैवलिंग्स के लिए ये साइन अच्छा होता है। चंद्र पर आड़ी रेखा हो तो घूमने फिरने का, खान पान का, नई नई जगह एक्सप्लोर करने का, खुद की कल्पनाओं में रहने की योग्यता को ये दर्शाता है। जितना ज़्यादा खुद को सकारात्मक रखें लाइफ उतना बेस्ट पॉजिटिव होता है। मरकरी लाइन स्वास्थ्य को सुधारता है, स्किल्स को डेवलप करता है। फिलहाल मनी triangle कोई बहुत ज़्यादा प्रोमिनेंट है नहीं, बट यस इन्वेस्टमेंट करना, प्रॉपर्टी के रिगार्डिंग काम करने से आपको लाभ अच्छा दिख रहा है पाम में। और लेफ्ट हैंड में देखेंगे आपके लक लाइन के बारे में तो यहाँ पर भी देखिए माइंड लाइन प्योरली इंडिपेंडेंट है। तो इस कंडीशन में ये रहता है कि अंत में अपने खुद की सूझबूझ के साथ काम करने के योग निर्मित होते हैं। बायफोर का साइन इस बात का प्रमाण है कि सीधी उंगली से काम ना बने तो टेढ़ी उंगली करनी पड़ती है कि, लेकिन कैसे भी अगर काम तो अपना निकलवाते हैं, अपना काम बना लेते हैं।
चंद्र के ऊपर जब स्टार का साइन होता है तो इस कंडीशन में फॉरेन लैंड में रसने बसने के चांसेस बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग हो जाते हैं। जन्म स्थान से दूर ग्रोथ के चांसेस हंड्रेड परसेंट होते हैं। और शनि पर भी सिंबल है तो लाइफ में कितना ही स्ट्रगल क्यों ना हो, एट द एंड आपको सेटिस्फेक्शन रिजल्ट मिलेगा। तो ये कॉम्बिनेशन लेफ्ट हैंड के बहुत अच्छे दिखे और बहुत वेल्दी पर्सनैलिटी ये भी क्रिएट करता है। और यहाँ पर भी हल्का सा मनी triangle का फॉर्मेशन आ रहा है, बट नो वरीज। जो इतनी भी रेखा छोटी छोटी रेखा आ रही है, ये भी इस बात का प्रमाण है कि पैसा किसी को देंगे तो वापस लेने में थोड़ी तकलीफ आ सकती है, इसलिए पैसा संबंधी व्यवहार रखने से भी थोड़ा बचना चाहिए। यह थी सबसे महत्वपूर्ण बात है आपके हाथ के रिगार्डिंग। आशा करता हूँ सभी प्रश्नों का उत्तर मिल गया हो। तब तक आप अपना ध्यान रखें। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।